नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे J legal advice YouTube channel में। अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करें। आप समझदार है कहाँ वक्त देना है। चलिए आज के विषय को शुरुआत करते हैं। तो आज जानेंगे अदालत में किस तरह क्रिमिनल केस दायर किया जाता है, उसकी क्या प्रक्रिया होती है, स्टेजेस क्या है वो भी जानेंगे। तो केसेस मूलतः दो प्रकार के होते हैं, आपराधिक मामले जिसे इंग्लिश में क्रिमिनल सूट कहते हैं और सिविल मामले जिसे इंग्लिश में सिविल सूट कहते हैं। सिविल मामले तो पैसों या संपत्ति से जुड़े झगड़ों को लेकर होते हैं। आपराधिक मामले, जैसा इनका नाम है, अलग अलग अपराधों को रिपोर्ट करने के लिए दायर किए जाते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि किसी अपराध को रिपोर्ट करने हेतु अगर आपको कोई शिकायत दर्ज करनी है या मुकदमा दायर करना है तो उसकी प्रक्रिया आपराधिक प्रक्रिया संहिता यानी कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर में उल्लेखित है। भारत में आप किस तरह एक आपराधिक मामला दर्ज कर सकते हैं, शिकायत दायर कर सकते हैं, इसकी प्रक्रिया समझते हैं। आपराधिक मामला दर्ज करने का पहला कदम आपको समझना होगा कि किसी भी आपराधिक मामले की शिकायत दर्ज करने से पहले आपको यह पता लगाना है कि जिस अपराध को आप रिपोर्ट करना चाहते हैं वो किस श्रेणी में आता है। अपराध मुख्य रूप से दो तरह के होते हैं, संज्ञेय अपराध यानी कॉग्निजेबल ऑफेंस और असंज्ञेय अपराध यानी नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंस। जहां संज्ञेय अपराध गंभीर होते हैं, इनमें रेप, मर्डर, चोरी और अपहरण जैसी घटनाएं शामिल होती हैं। अगर आप संज्ञेय अपराध में पुलिस आरोपी को बिना किसी वारंट के गिरफ्तार कर सकती है। वहीं असंज्ञेय अपराध जैसे मानहानि, चीटिंग इत्यादि में पुलिस को आरोपी को अरेस्ट करने के लिए एक वारंट की जरूरत होती है। संज्ञेय अपराध के खिलाफ शिकायत दर्ज करने की प्रक्रिया। संज्ञेय अपराध के खिलाफ वो शख्स शिकायत दर्ज कर सकता है जिसके साथ अपराध हुआ है और वो भी शिकायत दर्ज कर सकता है जिसे अपराध के बारे में पता हो। सबसे पहले आपको अपराध के खिलाफ अपने नज़दीकी पुलिस स्टेशन में जाकर एफआईआर दर्ज करानी होगी। पुलिस स्टेशन में जो भी आपकी एफआईआर दर्ज कर रहा है उसे राज्य सरकार द्वारा दिए दिशा निर्देशों के अनुसार आपकी शिकायत को लिखित रूप में दर्ज करना होगा। प्रक्रिया पूरी होने के बाद अधिकारी को शिकायत के सभी बिंदुओं को पढ़कर शिकायतकर्ता को सुनाने होंगे और फिर आपके हस्ताक्षर लेने होंगे। इसकी एक कॉपी आपको भी दी जाएगी।
यदि किसी महिला के साथ बलात्कार, शारीरिक शोषण, एसिड अटैक आदि जैसा कोई अपराध हुआ है तो शिकायत सिर्फ एक महिला अधिकारी दर्ज कर सकती हैं। कानून में ऐसी शिकायतकर्ता की सुरक्षा हेतु भी प्रावधान है। अगर ऐसी स्थिति होती है जिसमें पुलिस अधिकारी शिकायत दर्ज करने में आनाकानी करते हैं तो शिकायतकर्ता सीधा पुलिस अधीक्षक, सुपरिंटेंडेंट ऑफ पुलिस के पास अपनी शिकायत लेकर जा सकते हैं। SP शिकायत से अगर संतुष्ट होंगे तो वो खुद जांच करेंगे या फिर किसी अधिकारी को जांच का आदेश देंगे। बता दें कि पुलिस अधिकारी यह कहकर भी शिकायत दर्ज करने से इनकार नहीं कर सकते हैं कि वो अपराध उनके पुलिस स्टेशन के क्षेत्राधिकार में नहीं आता है। सुप्रीम कोर्ट के एक फैसले के अनुसार अगर कोई ऐसा अपराध है जो उस पुलिस स्टेशन के क्षेत्राधिकार में नहीं आता तो पुलिस अधिकारी एक ज़ीरो एफआईआर ज़ीरो एफआईआर दर्ज करेंगे और फिर उस शिकायत को निर्धारित पुलिस स्टेशन में ट्रांसफर कर देंगे। संज्ञेय अपराध पर जांच पुलिस बिना मैजिस्ट्रेट के निर्देश के शुरू कर सकते हैं। यदि जांच ठीक तरह से नहीं की जा रही है तो शिकायतकर्ता मैजिस्ट्रेट को एप्लीकेशन भेज सकते हैं। असंज्ञेय अपराध के खिलाफ कैसे करें कंप्लेंट? अगर आपको किसी असंज्ञेय अपराध के खिलाफ शिकायत दर्ज करनी है तो उसके लिए भी सबसे पहले आपको एक एफआईआर लिखवानी होगी, जिसकी प्रक्रिया बिल्कुल वैसी ही है जैसी संज्ञेय अपराध हेतु एफआईआर दर्ज कार्रवाई जाती है। एक संज्ञेय अपराध में अपने आप जांच करने का पुलिस को कोई अधिकार नहीं है। वो इसमें अपने हिसाब से कोई गिरफ्तारी भी नहीं कर सकते हैं। बता दें कि मैजिस्ट्रेट जब पुलिस को जांच का निर्देश देंगे तब भी मामले में जांच और आगे चलकर गिरफ्तारी होगी, जिसके लिए वारंट होना जरूरी है। पुलिस अधिकारी अगर शिकायतकर्ता की शिकायत को मैजिस्ट्रेट के समक्ष दायर नहीं करते हैं तो शिकायतकर्ता उस पुलिस स्टेशन में फॉलोअप लेटर्स भेज सकते हैं। शिकायतकर्ता चाहें तो वो मैजिस्ट्रेट के पास एक निजी शिकायत, प्राइवेट कंप्लेंट भी अलग से दर्ज कर सकते हैं। सीधे मैजिस्ट्रेट से भी की जा सकती है अपराध की शिकायत। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि एक शिकायतकर्ता सीधे उपयुक्त मजिस्ट्रेट से भी संपर्क कर सकता है जिसके क्षेत्राधिकार में उक्त अपराध आता हो। मैजिस्ट्रेट शिकायतकर्ता और मौजूद गवाहों का शपथ के तहत परीक्षण करेंगे और उनके बयानों को लिखित रूप में दर्ज करवाकर उनके उस पर हस्ताक्षर भी लेंगे।
इन बयानों से अगर मैजिस्ट्रेट को यह स्पष्ट हो जाता है कि अपराध हुआ है तो वो आरोपी के खिलाफ प्रक्रिया शुरू करने का निर्देश दे देंगे। आम बोलचाल की भाषा में यह एक नोटिस है जिसमें आरोपी को मजिस्ट्रेट के सामने उपस्थित रहने का निर्देश दिया जाता है। कई मामलों में आरोपी को नोटिस जारी करने से पहले मैजिस्ट्रेट आगे की जांच का निर्देश दे सकते हैं। शिकायत दर्ज होने के बाद की प्रक्रिया। शिकायत के दर्ज होने के बाद पुलिस अधिकारी जांच करते हैं और अगर केस बनता नजर आता है तो उस मामले में के चार्जशीट चार्जशीट दायर की जाती है। जांच के दौरान पुलिस अधिकारी जरूरी गवाहों के बयानों को रिकॉर्ड करते हैं और जरूरी दस्तावेजी सबूत भी इकट्ठा करते हैं। शिकायतकर्ता भी पुलिस स्टेशन जाकर अपना बयान दर्ज करता है और वो कुछ ऐसे गवाहों के नाम भी सजेस्ट कर सकता है जिनके पास मामले से जुड़ी अहम जानकारी होगी। जांच के पूरे होने के बाद पुलिस अधिकारी मैजिस्ट्रेट के समक्ष एक सीसमरी रिपोर्ट सीसमरी रिपोर्ट जारी कर सकते हैं अगर उनकी यह राय होती है कि अपराध नहीं बनता है या विवाद सिविल नेचर का है। अगर अपराध बनता नजर आ रहा होता है तो पुलिस मैजिस्ट्रेट के समक्ष एक चार्जशीट दायर करती है और फिर मुकदमा लड़ा जाता है।